साल 2023 का आखिरी माह दिसंबर शुरू हो चुका है। हिंदू धर्म के लिए ये महीना काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि इसमें बड़े बड़े तीज त्यौहार पड़ने के साथ ग्रहों की स्थिति में बदलाव हो रहा है। दिसंबर माह की शुरुआत में कालभैरव जयंती के साथ हो रही है। हिंदू पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि के साथ इस महीने की शुरुआत हो रही है। दिसंबर माह के पहले दिन पुष्य नक्षत्र के साथ सर्व सिद्धि योग भी बन रहा है। इसके साथ ही इस मास का समापन पौष माह की चतुर्थी तिथि के साथ हो रहा है। Hindu calendar के अनुसार दिसंबर महीने में उत्पन्ना एकादशी, भौमवती अमावस्या, मोक्ष एकादशी, क्रिसमस, विवाह पंचमी, गीता जयंती, अनंग त्रयोदशी से लेकर मास पौष तक आरंभ हो रहा है।
पढ़ने वाले हैं।
विशेष रूप से हमारे यहाँ मार्गशीर्ष माह जो है वो कार्तिक के बाद आता है और मार्गशीर्ष माह को भगवान श्री कृष्ण का प्रिय माह माना गया है। मार्गशीर्ष की महीना महिमा भी अनेकानेक पुराणों में वर्णित है। दो पक्ष होते हैं एक माह में, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। विवाह पंचमी शुक्ल पक्ष में आएगी, उसके पहले कृष्ण पक्ष को एकादशी है। तो एकादशी के दिन भगवान नारायण का पूजन करना चाहिए। भगवान नारायण से अवतरित देवताओं का पूजन अर्चन करना चाहिए। जिन स्त्रियों के जीवन में संतान की अपेक्षा है, उनको कृष्ण पक्ष में एकादशी को भगवान बालकृष्ण का दूध, दही, घी, शहद, शक्कर आदि से स्नान कराकर भगवान का पंचामृत अभिषेक करना चाहिए। क्लीम देवी की शुद्ध गोविंदम वासुदेवम जगतपते देहि में तनयम कृष्णा त्वामहम शरणम गतः। इस मंत्र का जाप करना चाहिए। इससे श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होती है। घर में सुख शांति का निवास होता है। एकादशी व्रत करने से हमारे समस्त मनोरथ पूर्ण होते हैं। कृष्ण पक्ष के उपरांत में जैसे शुक्ल पक्ष लगेगा तो शुक्ल पक्ष में विवाह पंचमी आएगी। विवाह पंचमी का भी अपना एक विशिष्ट महत्व है। विवाह पंचमी के दिन विवाह महोत्सव होता है। हम जिस नर्मदापुरम नगर में निवास करते हैं, यहीं पास में इटारसी उपनगर है, वहाँ देवल मंदिर में सामूहिक विवाह महोत्सव भी होते हैं। तो विवाह पंचमी को इस प्रकार से विवाह करना भी चाहिए और जिनका दाम्पत्य जीवन अनुकूल नहीं है, उनको भगवान श्री रामचंद्र की सेवा करनी चाहिए, राम जी का पूजन करना चाहिए, जिससे कि उनके जीवन में मर्यादा का आगमन हो और जिस दाम्पत्य जीवन में मर्यादा है वहां पर सुख शांति वैभव ऐश्वर्य सब निवास करते हैं। जब पति पत्नी दोनों के मध्य मर्यादाओं की सीमाओं से जब बाहर जाते हैं तभी उनका जीवन कष्ट में होता है। इसलिए विवाह पंचमी को हमें भगवान श्री राम का स्मरण भी करना चाहिए और राम जी के जीवन से उनके जो श्रेष्ठ चरित्र हैं उनको अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना चाहिए।